हेलो स्टूडेंट्स, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का ट्रिपल सी वाईफाई चैनल पर। गुड इवनिंग टू ऑल। तो आप सभी के लिए क्लास स्टार्ट हो चुकी है, आप सभी लोग एक बार शेयर कर दो ताकि और भी साथी और भी स्टूडेंट्स क्लास को ज्वाइन कर सकें, क्योंकि यहाँ पर 30 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो आप सभी के लिए ट्रिपल सी एग्जाम के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होंगे। और ये सभी के सभी क्वेश्चन कहीं ना कहीं पिछले एग्जाम्स में पूछे जा चुके हैं, क्योंकि हमारे पास बहुत सारे स्टूडेंट्स ने क्वेश्चंस भेजे थे, तो वो क्वेश्चंस आप तक शेयर करेंगे ताकि आपको बेनिफिट मिल सके आपके ट्रिपल सी एग्जाम में, है ना। क्योंकि ट्रिपल सी एग्जाम में होता क्या है, कई बार क्वेश्चन रिपीट होते रहते हैं, जो उनके डाटाबेस में होते हैं वो क्वेश्चंस आपको बार बार रिपीट होते हैं। ऐसे में अगर आपने जो प्रीवियस ईयर्स, प्रीवियस क्वेश्चंस होते हैं उनको अगर आपने अच्छे से कर लिया तो ट्रिपल सी एग्जाम को आसानी से पास कर सकते हैं, ठीक है। और अगर किसी प्रकार की किसी भी स्टूडेंट्स को कोई प्रॉब्लम आ रही है या कोई चैप्टर उनका क्लियर नहीं हो पाया है, कोई भी प्रॉब्लम है किसी भी चैप्टर में, तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। कोशिश करेंगे उस पर एक अलग से वीडियो बनाने का, है ना, ताकि आपका एग्जाम तक कोई प्रॉब्लम ना रहे और आप लोग अच्छे से एग्जाम कर पाएं, ठीक है। और जैसा कि नवंबर मंथ का रिजल्ट आ चुका है, बहुत सारे बच्चों के आ, कमेंट्स आ रहे हैं बराबर, बहुत अच्छा लगा है जान करके कि बच्चे पास हो रहे हैं और बहुत अच्छी ग्रेड में पास हो रहे हैं, तो बहुत अच्छी बात है। आप सभी पढ़ते हैं मेहनत से और पास होते हैं, तो हम चाहते हैं हमारे वो भी स्टूडेंट्स जो दिसंबर एग्जाम में बैठने वाले हैं, आप सभी लोग भी एक अच्छी ग्रेड लेकर आए, एक अच्छी ग्रेड से पास हों और फिर मुझे कमेंट करके बताएं तो बहुत अच्छा लगेगा, क्योंकि हमारी मेहनत और आपकी मेहनत जब भी सफल मानी जाएगी जब आप अपने एग्जाम को अच्छी ग्रेड से क्वालिफाई करेंगे, ठीक है। तो इसीलिए कहते हैं कि भाई मेहनत करना है और जो भी अब आपके शेष दिन बचे हैं उनमें अच्छे से मेहनत कर लो, एक बार रिवीजन कर लो, सारा चैप्टर वाइज रिवीजन कर लो। इसलिए मैंने मॉर्निंग में आपको क्लास कराई है ताकि मॉर्निंग में भी मैं आपको रिवीजन करा सकूं क्वेश्चंस का, चैप्टर वाइज वहां पर क्वेश्चंस जो इंपॉर्टेंट है वो आपको करा रहे हैं, उस क्लास को भी आप लोग ज्वाइन करें। और फिर भी कोई कमी रह जाए तो आप मुझे कमेंट कर देना। अभी दो दिन बचे हुए हैं, तीन दिन, तो मैं कोशिश करूंगा कि उन दो दिनों में आप तक कुछ अच्छी चीजें ला सकूं, ठीक है। और कोशिश करेंगे कि एक मैराथन क्लास भी आपको कराई जाए, क्योंकि बहुत सारे हमारे स्टूडेंट्स कह रहे थे कि सर अभी तक मैंने कुछ नहीं पढ़ पाया है। हालांकि ये गलत बात है, क्योंकि भाई पढ़ क्यों नहीं पाया है, क्या रीजन रहा है, सभी को पता होता है। जब आप फॉर्म भरते हैं तो भाई हमारा एग्जाम कब होगा, तो पढ़ना चाहिए, लेकिन खैर कोई बात नहीं, नहीं पढ़ पाया तो हम कोशिश करेंगे कि एक मैराथन क्लास लाई जाए जिसमें पूरा का पूरा, है ना, शुरू से लास्ट तक का एक बार रिवीजन करा दिया जाए। बट कोशिश करेंगे, आपको बता दिया जाएगा जब भी क्लास होगी, ठीक है। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के क्वेश्चंस की। और पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है और आप लोग अच्छे से आज आंसर करेंगे, कोई गलत नहीं करेंगे और तीस में तीस क्वेश्चन का जवाब सही करेंगे, है ना, कि अब एग्जाम बिल्कुल पास में है और ऐसे में बिल्कुल सही सही आंसर भेजने हैं आपको। तो पहला क्वेश्चन क्या है, नेट पर किसी संसाधन का पता कहलाता है। तो किसी भी संसाधन का पता क्या कहलाता है, एड्रेस को क्या बोलते हैं हम नेट पर, यानी कि आईएसपी बोलेंगे, एचटीटीपी बोलेंगे, यूआरएल बोलेंगे या फिर डब्ल्यूडब्ल्यू बोलेंगे।
तो देखो सिंपल सा है, किसी भी संसाधन का पता क्या कहलाता है? यूआरएल कहलाता है। और यूआरएल होता क्या है? इसका पूरा नाम होता है यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर, है ना। तो ध्यान रखेंगे यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर इसका पूरा नाम होता है। जो डोमेन नेम होता है या किसी भी जो लिंक का आपने देखो ना, लिंक बहुत सारी होती है जहां पे क्लिक करते हैं और कुछ ओपन हो जाता है, तो किसी वेब पेज की जो लिंक होती है, जो ऊपर एक यूआरएल होता है जिसे हम एड्रेस भी कर सकते हैं वेब पेज का, तो जो वेब पेज का एड्रेस होता है वही आपका यूआरएल होता है, ठीक है। तो जिसका पूरा नाम भी आपको लोग याद रखना है, यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर होता है। चलिए अब अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है और इस सभी क्वेश्चन आप लोग अच्छे से समझ लेना, ठीक है, ध्यानपूर्वक पढ़ लेना क्योंकि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है ट्रिपल सी एग्जाम के लिए। गूगल क्रोम में वर्तमान पेज को बुक मार्क करने के लिए हम दबाते हैं। अब अगर हम आ, जिस भी पेज पर हैं, गूगल क्रोम आप यूज कर रहे हैं और उसमें जो भी वेबसाइट आपके सामने ओपन है, जो पेज आपके सामने ओपन है, अगर उसको बुक मार्क करना चाहते हैं तो क्या यूज करेंगे शॉर्टकट की? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए हो जाएगा, कंट्रोल डी, ठीक है। क्या करेंगे? कंट्रोल के साथ में डी प्रेस करना है। कंट्रोल डी से हम पेज को बुक मार्क कर सकते हैं गूगल क्रोम में, ठीक है, किसी ब्राउजर में। अच्छा, अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, टीसीपी आईपी मॉडल में कितनी परतें होती हैं? तो हालांकि काफी सिंपल सा प्रश्न है, कई बार कराया है, आप सभी को पता होगा, लेकिन वो साथ ही हो सकता है कि कुछ नए बच्चे हमारे चैनल पर हों तो आप सभी को एक बार सारी चीजें पता चल जाएंगी। तो टीसीपी आईपी मॉडल में कुल कितनी लेयर होती हैं, क्या होगा आपका सही आंसर? तो यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा बी, चार होती है ना। टीसीपी आईपी मॉडल में कितनी लेयर होती है? चार होती हैं। और ओएसआई मॉडल में कितनी होती है? तो सेवन लेयर होती है, ध्यान रखना है। टीसीपी आईपी में चार होती हैं और ओएसआई में सेवन लेयर होती हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है, एसएमटीपी द्वारा प्रयुक्त पोर्ट है, यानी कि एसएम, एसएमटीपी द्वारा कौन सा पोर्ट प्रयुक्त होता है? तो सही आंसर आपका क्या होगा यहाँ पर? और कई बार पूछते हैं एसएमटीपी का पूरा नाम बता दीजिए, तो एसएमटीपी का फुल फॉर्म क्या होता है? सिंपल मेल ट्रांसफर प्रोटोकॉल होता है एसएमटीपी का पूरा नाम, ठीक है। तो यहां पर आपका राइट आंसर ऑप्शन डी होगा, ध्यान रखना है 25 एसएमटीपी द्वारा प्रयुक्त पोर्ट है कौन सा? 25, सही आंसर ऑप्शन डी आपका होगा। और आप सभी लोग एक बार शेयर कर दो, आज लोग भाई दबा के सभी लोग शेयर कर दो ताकि आ, सभी बच्चों के पास पहुंचना चाहिए क्लास, और वो सभी बच्चे जिनका एग्जाम दिसंबर में है क्लास को देख सकें, ज्वाइन कर सकें। क्वेश्चन नंबर फाइव में पूछा गया है कौन सा शब्द नेटवर्क सुरक्षा से संबंधित है। अब इसमें से आपको बताना है कि नेटवर्क सुरक्षा से संबंधित कौन सा शब्द है। तो यहां पर आपका डी ऑप्शन होगा फायरवॉल, ठीक है, फायरवॉल नेटवर्क सुरक्षा से संबंधित है, ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन पूछा गया है निम्न में से कौन सा नेटवर्क का परीक्षण करने के लिए, नेटवर्क का परीक्षण करने के लिए उपयोग किया जाता है? तो इसमें से किसका नेटवर्क का परीक्षण करने के लिए इस्तेमाल होता है? एनएस, पिंग, लोकेट या फिर डोमेन का। तो सही आंसर सिक्स का राइट आंसर क्या होगा?
तो यहाँ पर आपका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा पिंग, ठीक है। इसका इस्तेमाल नेटवर्क का परीक्षण करने के लिए किया जाता है, ध्यान रखना है, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऑप्शन बी आपका सही होगा, पिंग। अब पूछा है नेक्स्ट क्वेश्चन और इसमें पूछा है कौन सा सर्वर एवं कार्यस्थलों के मध्य संपर्क स्थापित करवाता है। तो राइट आंसर आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा क्वेश्चन नंबर सेवन का, टर्मिनल एक्सेस पॉइंट यहाँ पर सही आंसर आपका होगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। अगला क्वेश्चन पूछा है वाईफाई का पूर्ण रूप बताइए, यानी कि वाईफाई का जो पूरा नाम होता है, फुल फॉर्म होता है, वो क्या होता है। तो आपका राइट आंसर क्या होगा, वाईफाई का पूरा नाम क्या होता है, कौन सा राइट आंसर होगा, ऑप्शन डी हो जाएगा वायरलेस फाइडेलिटी, है ना, वायरलेस फाइडेलिटी ऑप्शन डी आपका हो जाएगा, वाईफाई का फुल फॉर्म होता है, तो ध्यान रखना है। और अगला क्वेश्चन आपके सामने, इंटरनेट प्रयोग करता है, स, अब बताइए circuit switching, packet switching, hybrid switching या फिर उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इंटरनेट प्रयोग करता है निम्न में से क्या सही आंसर होगा क्वेश्चन नंबर नाइन का। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर ऑप्शन बी होगा पैकेट स्विचिंग का, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन पूछा गया है हार्डवेयर एड्रेस को के रूप में जाना जाता है। अब हार्डवेयर हार्डवेयर एड्रेस को और किस रूप में जानते हैं, MAC address, IP address, network interface card या फिर एड्रेस रिजॉल्यूशन प्रोटोकॉल। तो सही आपका जवाब क्वेश्चन नंबर टेन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। और आप सभी साथी जो भी चैनल पर हैं, वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, है ना। और जो भी साथी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आप लोग कर लेना, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लेना ताकि नोटिफिकेशन आप सभी को मिलते रहें। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या होगा, मैक एड्रेस को, ठीक है। हार्डवेयर एड्रेस के रूप में किसे जानते हैं, मैक एड्रेस को जानते हैं। और कई बार ऐसे भी पूछ सकते हैं कि मैक एड्रेस को और किस रूप में जाना जाता है, तो मैक एड्रेस को और हार्डवेयर एड्रेस के रूप में भी जाना जाता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर यहां पर क्या होगा, ए करेक्ट हो जाएगा आपका। पूछा गया है मैक का अर्थ बताइए या मैक का पूरा नाम बताइए। तो मैक एड्रेस का फुल फॉर्म पूछा है यहाँ पे, media area control, memory access control, memory area control या फिर मीडिया एक्सेस कंट्रोल। तो सही जवाब इलेवन का राइट आंसर क्या होगा, तो मैक एड्रेस का पूरा नाम क्या होता है, मीडिया एक्सेस कंट्रोल होता है, ठीक है। किसी भी जो एक फिजिकली, जो किसी पार्ट का फिजिकली एड्रेस होता है, यानी कि जो हार्डवेयर एड्रेस होता है उसे कहते हैं मैक एड्रेस, ठीक है। तो जिसका पूरा नाम क्या होता है, मीडिया एक्सेस कंट्रोल होता है। ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर डी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन पूछा है केबल टीवी और डीएसएल डैश के उदाहरण हैं। केबल टीवी और डीएसएल यानी कि डिजिटल सब्सक्राइबर लाइन, ये किसके एग्जांपल्स हैं, नेटवर्क का इंटरकनेक्शन है, लैन मैन बैन में से कौन सा सही आंसर होगा।
तो यहाँ पर आपका ऑप्शन सी हो जाएगा मैन, ठीक है। केबल टीवी, डीएसएल लाइन, ये सभी के इसके एग्जाम्पल हैं। मैन के एग्जाम्पल है, मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क के एग्जाम्पल हैं। फुल फॉर्म ध्यान रखना, कई बार पूछ लेते हैं। तो मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क होता है और लैन का पूरा नाम होता है लोकल एरिया नेटवर्क और बैन का फुल फॉर्म होता है वाइड एरिया नेटवर्क, ठीक है। तो यहाँ पर आपका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन पूछा है, सार्वजनिक अस्पतालों के लिए ऑनलाइन पंजीकरण प्रणाली शुरू की गई, और ये याद रखना क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, पिछली बार काफी पूछा गया है, तो इसे आप थोड़ा ध्यान रखेंगे, हो सकता है एग्जाम में आ जाए और आप सही करके आ जाए, ठीक है। तो सार्वजनिक अस्पतालों के लिए ऑनलाइन पंजीकरण प्रणाली कब शुरू की गई? राइट आंसर आपका क्या होगा? तो जुलाई 2015 में, ऑप्शन ए हो जाएगा जुलाई 2015, ठीक है। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, केवाईसी का अर्थ बताओ, केवाईसी का पूरा नाम क्या होता है? तो यहां पर आपका सही आंसर क्या होगा क्वेश्चन नंबर 14 का? तो केवाईसी का मतलब होता है know your customer, option number A हो जाएगा यहाँ पर नो योर कस्टमर, ठीक है। ऑप्शन बी आपका, सॉरी ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा, नो योर कस्टमर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है, आरटीजीएस में टी का अर्थ बताइए। तो इस प्रकार से भी क्वेश्चन पूछ लेते हैं, आरटीजीएस में टी का मतलब क्या होता है, तो राइट आंसर क्या होगा? और ये सभी फुल फॉर्म मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद कर लेना आप सारी फुल फॉर्म जो भी हैं। यहाँ पर हो जाएगा टाइम, आरटीजीएस में जो टी होता है इसका मतलब होता है टाइम, ठीक है। आरटीजीएस का पूरा नाम क्या होता है? रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट, तो टी फॉर टाइम होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा, ध्यान रखना। जो भी क्वेश्चन अभी पिछले मैंने कराए हैं वो सभी इंपॉर्टेंट हैं, आप उन्हें ध्यान रखेंगे, है ना। और ये काफी ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं ट्रिपल सी एग्जाम में। चलिए अगला क्वेश्चन पूछा गया है, फेसबुक चलाने के लिए मिनिमम एज क्या है? फेसबुक चलाने के लिए मिनिमम एज क्या है? अच्छा, मैंने ऐसे कॉपी कर दिया ना क्योंकि बच्चों ने मुझे मेल किया था कुछ क्वेश्चन जो पिछले एग्जाम में पूछे गए थे, तो मैंने उस मेल से इसे कॉपी कर लिया, इसलिए मैंने इसे सही से हिंदी में नहीं लिख पाया है, टाइम नहीं था इसलिए, ठीक है। तो मैंने ऐसे लिख दिया है फेसबुक चलाने के लिए मिनिमम एज क्या है। तो बताइए आपका सही आंसर क्या होगा। और आप लोग भी मुझे क्वेश्चन जरूर सेंड करना। क्वेश्चन सेंड करने के लिए आप मुझे मेल कर सकते हैं, मेल आईडी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, या फिर मुझे इंस्टाग्राम पर भी भेज सकते हैं, फेसबुक पर भी भेज सकते हैं, कमेंट में भी अपने क्वेश्चन जरूर आप सेंड कर सकते हैं। तो क्वेश्चन जरूर सेंड करना ताकि और भी साथी और भी बच्चों की हेल्प कर सकें और उनको भी पता चल सके कि इस बार दिसंबर एग्जाम में कैसे कैसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, ठीक है। तो फेसबुक चलाने के लिए एज कितनी होनी चाहिए, मिनिमम एज क्या होनी चाहिए, थर्टीन ईयर होनी चाहिए। ऑप्शन नंबर ए यहां पर सही हो जाएगा, थर्टीन ईयर होनी चाहिए। और अगला क्वेश्चन पूछा है, क्या परिणाम होगा इक्वल Ceiling एक सौ उन्नीस कामा इलेवन, क्या रिजल्ट होगा इसका?
तो यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या होगा? इस सेलिंग फार्मूला कैसे काम करता है मैंने बता रखा है, ठीक है। तो उसका वीडियो भी मिल जाएगा आपको डिस्क्रिप्शन में, जहां से देख सकते हैं। सारे फार्मूले मैंने एक्सेल में जो लगाए थे वो सब आपको समझाए थे, जो मेन मेन फार्मूले थे ट्रिपल सी एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो वो मैंने सारे समझा रखे हैं, आप उसे भी देख लेना ध्यान से। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा 121, ठीक है। क्या हो जाएगा? 121 हो जाएगा। ये काम कैसे करता है, जैसे यहाँ पे लिखा है सेलिंग, ठीक है, और एक होता है सेलिंग, एक होता है Floor, दोनों लगभग सेम होते हैं। सेलिंग में क्या होता है, जो यहाँ पे नंबर दिया होता है, ये नंबर इसके बाद आने वाली जो संख्या होगी वो 11 से पूरी तरह से विभाजित होगी। 119 के बाद 120 नहीं विभाजित होगी 11 से, बट 121 ऐसी संख्या है जो 11 से विभाजित हो सकती है, ठीक है। और ऐसे यहाँ पे जो Floor होता है, Floor में क्या होगा, तो 119 से नीचे करेंगे, यानी कि 118 देखेंगे या फिर 117 देखेंगे, जो भी होगा आपका, ठीक है। तो सेलिंग में ऊपर की तरफ बढ़ेंगे और Floor में नीचे की तरफ बढ़ेंगे। ध्यान रखना है, सेलिंग मीन्स छत होती है तो ऊपर की तरफ बढ़ेंगे और Floor मीन्स फर्श होती है तो नीचे की तरफ बढ़ेंगे, है ना। तो हमेशा जब भी सेलिंग यहाँ पे दिया हो और यहाँ पर जो वैल्यू दी हो आपकी, जैसे यहाँ 119 दिया है तो इससे ज्यादा वाला ही सही होगा, है ना। तो यहाँ पर जो 119 से ज्यादा वाली होंगे वही आप सही करेंगे, नीचे वाले का गलत माना जाएगा। तो यहाँ पर फिलहाल आपका राइट आंसर ऑप्शन बी, और अच्छे से समझने के लिए आप उस वीडियो को जरूर देखना, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा जहां से आप देख सकते हैं, ठीक है। चलिए अब अगला क्वेश्चन पूछा गया है, आरटीजीएस की फुल फॉर्म बताइए। तो आरटीजीएस का पूरा नाम क्या होता है, हालांकि अभी मैंने बता दी थी आपको फुल फॉर्म आरटीजीएस की क्या होती है। चलिए यहाँ पे क्वेश्चन भी आ गया है, तो आपका सही आंसर क्या होगा। और ये सभी क्वेश्चन भेजे गए क्वेश्चन है, बच्चों ने जो मुझे सेंड किए थे मैंने वैसे यहाँ पे कॉपी कर दिए हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपका राइट, राइट आंसर क्या होगा, रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट होता है, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। आरटीजीएस का पूरा नाम होता है real time gross settlement, option number A आपका राइट होगा। अगला क्वेश्चन है, क्यूआर कोड होता है। अब क्यूआर कोड क्या होता है, क्विक रिस्पांस कोड होता है, क्विक रिलेटेड कोड होता है, क्वेरी रिस्पांस कोड होता है, या फिर इसमें से कोई नहीं, नन ऑफ दीज. तो अब बताइए आपका सही आंसर क्या होगा। तो याद होगा आपको, है ना, क्विक रिस्पांस कोड होता है जो बच्चे कंटिन्यू क्लास ले रहे हैं और ऐसे ही बच्चों की ग्रेड बनती है। हमारे पास बहुत सारे कमेंट्स आ रहे हैं, सर ए ग्रेड में पास हो गए, बी ग्रेड में पास हो गए, सी ग्रेड में पास हो गए। बहुत अच्छा लगता है जब आप लोगों की कमेंट्स आती हैं, लेकिन ये वही बच्चे कमेंट्स करते हैं जो रेगुलर क्लास करते हैं, कंटिन्यू क्लास देखते हैं। ज़्यादा नहीं तो कम से कम वन मंथ जिन बच्चों ने क्लासेज किए हुए हैं और सही से किए हैं। क्लास करने के भी तरीके अलग अलग होते हैं, है ना। कुछ तो मौज मस्ती में क्लास करते हैं, बट कुछ रियलिटी में पढ़ने के लिए क्लास करते हैं। तो जिसने वास्तविकता में सीखने के लिए क्लास, क्लास किया है, कुछ सीखने के लिए क्लास किया है, निश्चित रूप से उसकी ग्रेड आएगी और बहुत अच्छी ग्रेड आएगी। अब हम ये कंफर्म तो नहीं कर सकते हैं कि उसकी पक्का ए ग्रेड आ जाएगी या बी ग्रेड आ जाएगी, लेकिन हाँ, जिन बच्चों ने मेहनत की है निश्चित रूप से आप लोग पास होंगे और बहुत ही अच्छी ग्रेड से पास होंगे, ठीक है। तो बस मेहनत करना है किसी भी काम के लिए। कोई भी, कई बार होता है ना कि कोई ट्रिक बता दो सर जी, तो भाई ट्रिक नहीं होती किसी भी एग्जाम को क्वालिफाई करने की, कोई भी ट्रिक खास नहीं होती है। बस हमें सबसे पहले अपना सिलेबस कंप्लीट करना होता है। आखिर हमारा जो सिलेबस का दायरा है वो क्या है और हमसे कहाँ कहाँ से सवाल खड़े हो सकते हैं, उनके बारे में मुझे डिटेल्स से जानकारी हासिल करनी होती है। और वो जानकारी अगर हासिल हो जाती है तो फिर आप कैसे भी प्रश्न करो हमसे आंसर आप बता पाओगे और निश्चित रूप से आप पास हो जाओगे, ठीक है। तो इस बात का ध्यान रखा करो। अगला क्वेश्चन है, इंस्टाग्राम चलाने के लिए मिनिमम एज कितनी होनी चाहिए? इंस्टाग्राम चलाने के लिए मिनिमम एज कितनी होनी चाहिए? तो सही आंसर आपका क्या हो जाएगा? तो यहाँ पर भी आपका ऑप्शन डी होगा थर्टीन ईयर। चाहे वो इंस्टाग्राम हो या फेसबुक हो, दोनों के लिए क्या है, थर्टीन ईयर आपकी एज है, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। ओके, अब पूछा है नेक्स्ट क्वेश्चन, लिब्रे ऑफिस में वो सूत्र जो ए वन की सामग्री का सिक्सटीन परसेंट दिखाता है, ऐसा कौन सा सूत्र हो सकता है जो माना कि ए वन की सेल में जो भी होगा उसका सोलह परसेंट निकाल देगा? तो सही जवाब क्या हो जाएगा? तो यहां पर आपका ऑप्शन पहला ही सही हो जाएगा, है ना, इक्वल ए वन और स्टार सिक्सटीन परसेंट। इससे क्या होगा, ए वन की जो भी वैल्यू होगी, ए वन के अंदर जो भी सामग्री होगी उसका सोलह परसेंट निकाल दिया जाएगा, ठीक है। तो पहला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अब पूछा है यू आई डी ए आई का पूरा नाम क्या होता है? तो यू आई डी ए आई का फुल फॉर्म बता दीजिए क्या होता है। काफी सिंपल सा प्रश्न है, वैसे पता होगा आप सभी को यू आई डी ए आई का फुल फॉर्म क्या होता है, unique identification authority of India, ठीक है, unique identification authority of India, option पहला आपका राइट हो जाएगा। अब पूछा है आधार कार्ड कौन जारी करता है। अब देखो कितना सा क्वेश्चन घुमा फिरा के पूछ सकते हैं, ऐसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं। और कई बार तो ये हो जाता है कि अगले क्वेश्चन का जवाब हमारे उसी क्वेश्चन में होता है, ठीक है। तो इस बात का भी ध्यान रखना है इससे, क्योंकि ऐसा होता ना कि एक नंबर की भी वैल्यू बहुत होती है एग्जाम के अंदर, एक नंबर से स्टूडेंट्स पास और फेल हो सकता है, है ना, ऐसा नहीं। अगर आपके उनचास हो गए तो गए और पचास हो गए तो डी ग्रेड में पास हो गए। तो हर एक नंबर की बहुत वैल्यू है, इसलिए ध्यान रखना है कि आपके ट्रिपल सी एग्जाम का जो पेपर होता है सौ क्वेश्चंस का, उसमें ही बहुत सारे प्रश्नों के आंसर मिल सकते हैं आपको। तो अगर क्वेश्चन को ध्यान से आप समझ के करते हैं तो ठीक है, तो एक क्वेश्चन में कई आंसर आपको मिल जाते हैं। आधार कार्ड कौन जारी करता है? तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएगा, यू आई डी ए आई द्वारा आधार कार्ड को जारी किया जाता है। कौन करता है? यू आई डी आई करता है, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, यानी कि unique identification authority of India के द्वारा आधार कार्ड जारी किए जाते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन पूछा है एमडीए का पूरा नाम बताइए। तो एमडीए का फुल फॉर्म क्या होता है?
तो यहाँ पर सही आंसर ऑप्शन हो जाएगा बी आपका mail delivery agent. Option number B हो जाएगा मेल डिलीवरी एजेंट आपका सही आंसर होगा, ठीक है। अब पूछा है सार्वजनिक क्षेत्र का सबसे बड़ा बैंक कौन सा है? एसबीआई, बीओबी, आरबीआई या फिर ऑल ऑफ these. तो सार्वजनिक क्षेत्र का सबसे बड़ा बैंक, ध्यान रखना है यहाँ पे। सही आंसर आपका क्या होगा? चलो कमेंट बॉक्स में बता दो सही आंसर क्या होगा। ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा एसबीआई, ठीक है। क्या होगा? एसबीआई होगा, फर्स्ट ऑप्शन राइट होगा। अगला क्वेश्चन पूछा है भीम ऐप द्वारा एक दिन में अधिकतम कितना पैसा ट्रांसफर कर सकते हैं आप? एक दिन में अधिकतम कितना पैसा ट्रांसफर कर सकते हैं भीम ऐप द्वारा? और कई बार आपसे ये पूछ सकते हैं कि भीम ऐप का पूरा नाम बता दीजिए क्या होता है। तो भारत इंटरफेस फॉर मनी क्या होता है? भारत इंटरफेस फॉर मनी होता है भीम ऐप का फुल फॉर्म, जिसमें एक दिन में आप कितना पैसा ट्रांसफर कर सकते हैं? तो एक दिन में चालीस हजार पैसा आप चालीस हजार ट्रांसफर कर सकते हैं। ऑप्शन नंबर कितना सही होगा? डी सही होगा, चालीस हजार, ठीक है। अब पूछा है यूपीआई कैशलेस को बढ़ावा देता है, बताइए ट्रू होगा कि फॉल्स? सत्ताईस का सही आंसर क्या होगा? यूपीआई कैशलेस को बढ़ावा देता है। यूपीआई का पूरा नाम क्या होता है? यूनिफाइड पेमेंट्स इंटरफेस। तो बिल्कुल सही हो जाएगा भाई, कैशलेस को बढ़ावा देता है ना, इससे ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हैं, कैशलेस को बढ़ावा देता है यूपीआई, बिल्कुल सही होगा, ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, ठीक है। कोई में कैश की आवश्यकता नहीं है, आप ऑनलाइन पैसे भेज सकते हो, ठीक है। चलिए अब अगला क्वेश्चन पूछा है उमंग ऐप किस मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया? तो सही आंसर आपका क्या होगा? 28 का राइट आंसर बता दो भाई क्या होगा। और ये सभी क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, अच्छे से आप लोग पढ़ लेना। जो भी बच्चे लेट आए हैं, देर से आए हैं, आप लोग दोबारा से वीडियो को देख लेना, ध्यान से पढ़ लेना। और मॉर्निंग में भी क्लास आपको मिलती है उसको भी कर लेना। कोई भी डाउट रह जाए, कोई भी प्रॉब्लम रह जाए तो कमेंट जरूर करना। आपकी डाउट, आपकी जो समस्या है उनको क्लियर करने की कोशिश करेंगे आपके एग्जाम से पहले, क्योंकि हम चाहते हैं जो हमारे स्टूडेंट्स हमें देखते हैं, फॉलो करते हैं, चैनल पर भरोसा करते हैं, आप सभी एक अच्छी ग्रेड में पास हों। इसके लिए हम प्रयासरत हैं और बराबर प्रयास करते रहेंगे। बस थोड़ा सा मुझे आप लोग ये बताना कि कहाँ पर कमी है, आपको किस पार्ट में कौन सी चीज़ आपको अभी तक क्लियर नहीं हो पाई है, ठीक है। कमेंट करना तो निश्चित रूप से आपका सोल्यूशन करेंगे और समस्या का समाधान करने का पूरा पूरा प्रयास करेंगे और बहुत सारी चीजें आपको पढ़ाने का कोशिश करेंगे, ठीक है। तो 28 का सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी हो जाएगा ministry of electronics and information technology, ठीक है। Ministry of electronics and information technology, option number C सही हो जाएगा। अब पूछा है क्यूआर कोड में कितने नंबर संग्रहित किए जा सकते हैं? क्यूआर कोड में कितने नंबर संग्रहित किए जा सकते हैं? तो सही आंसर क्या होगा?
बताइए। और जो बच्चे देर से जुड़े हैं चैनल में या ये कहते हैं कि सर अभी तक मैंने कुछ नहीं पढ़ पाया है, तो आप सभी को एक बात बताना चाहूँगा, जितने भी क्लास हमने ये कराए हैं, जैसे कि जिसमें मैंने करा रखे हैं कि जो पिछले मंथ में पूछे गए क्वेश्चंस, क्योंकि बच्चे जब क्वेश्चंस सेंड करते हैं, है ना, और उन क्वेश्चंस को जब पढ़ाते हैं क्लास में, तो वो सारे क्लास आप पिछले देख लेना, अगस्त से लेकर के, ठीक है, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, बहुत सारे क्लास जो भी आपको ठीक लगेंगे उसमें से देख लेना। उनमें से अगर आप सही से क्लास कर लेते हैं तो भी आप पास हो सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी हो जाएगा सात हजार नवासी। ध्यान रखना है, काफी इंपॉर्टेंट है। क्यूआर कोड में कितने नंबर संग्रहित कर सकते हैं, तो सात हजार नवासी, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन पूछा है पेटीएम के फाउंडर कौन है, तो यहां पर आपका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए हो जाएगा, विजय शेखर शर्मा। कौन है? विजय शेखर शर्मा है पेटीएम के फाउंडर, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर यहां पर क्या होगा? ऑप्शन नंबर यहां पर ए आपका सही हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन है पेटीएम कब लॉन्च किया गया, तो ये भी काफी इंपॉर्टेंट है, पेटीएम कब लॉन्च किया गया, तो सही आंसर आपका क्या होगा? अगस्त 2010 में, ठीक है। और ये भी पूछ सकते हैं पेटीएम किस कंट्री का है, तो भारत का है, इंडिया का है। और कब लॉन्च किया गया? 2010 में लॉन्च किया गया, ठीक है। तो ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और मुझे लगता है अगर आपने अच्छे से क्लास सभी किए हैं तो आप बहुत अच्छे से एग्जाम कर सकते हैं, ठीक है। और आज की क्लास बस यहीं तक। उम्मीद करता हूँ क्लास अच्छी लगी होगी। क्लास अच्छी लगी तो उसको लाइक करना, शेयर करना, और जो भी साथी चैनल पर फर्स्ट टाइम है आप लोग सब्सक्राइब करना, बेल आइकन भी प्रेस कर लेना ताकि नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। और आप लोग मुझे क्वेश्चन जरूर सेंड करना info dot triple C WiFi study at the rate Gmail dot com पर, या फिर इंस्टाग्राम पर भी मुझे क्वेश्चन सेंड कर सकते हैं, फेसबुक पर भी कर सकते हैं, या फिर मुझे कमेंट बॉक्स में भी अपने क्वेश्चन सेंड कर सकते हैं, है ना। तो आप लोग क्वेश्चन जरूर सेंड करना ताकि और भी स्टूडेंट्स की हेल्प कर सकें। और आज का क्लास बस यहीं तक। कल मॉर्निंग में क्लास मिलेगा सुबह आपको सात बजकर तीस मिनट पर, जो भी काफी इंपॉर्टेंट होगा क्योंकि वहां पर चैप्टर वाइज रिवीजन आपको करा रहे हैं, है ना। तो उस क्लास को भी जरूर देखना। Okay, thanks for watching, good night to all, thank you, all the best.